IgotacheatSkillinanotherworldandbecameunrivaledintherealworld episode 7। तो जैसा कि टेंजो को पिछले एपिसोड में पता चला था कि जादू एक ऐसी चीज है जो आपकी सोच को रियलिटी में बदल दे, लेकिन जादू करने के लिए आपके पास मैजिकल एनर्जी का होना बहुत जरूरी है। इसलिए टेंजो अपनी जादू की मदद से दूसरी जगह पर ट्रैवल करना चाह रहा है, जिसके लिए टेंजो अपना ध्यान लगाकर जादू चलाता है। और जब वो अपना आँख खोलता है तो वो नाइट के साथ जंगल में होता है, जिसे देखकर वो काफी खुश हो रहा था, क्योंकि अब वो अपने जादू की मदद से कहीं भी ट्रैवल कर सकता है। और तो और जब वो कैंपिंग पर होगा तो वो इसकी मदद से नाइट को खाना खिलाने भी आ सकता है। जिसके बाद टेंजो नाइट के साथ एक गुफा में जा रहा होता है, जहां उसे दो गॉब्लिन मॉन्स्टर्स मिल जाते हैं, जिसे टेंजो नाइट के साथ मिलकर आसानी से मार देता है। वहीं वो देखते हैं कि उन्हें गॉब्लिन्स के मरने पर बहुत सारे आइटम्स मिले हैं, जिनकी कुछ अलग-अलग खासियत थी। और फिर टेंजो वहां से निकलने की तैयारी कर रहा था, जिससे उसका कुत्ता नाइट निराश हो जाता है। तो टेंजो उसे समझाता है कि उसके साथ वो भी उस जंगल को एक्सप्लोर करना चाहता है, लेकिन उसे कल कैंपिंग पर जाना है, इसलिए उसे जल्दी लौटना होगा, जिसके लिए उसका कुत्ता मान गया था। लेकिन तभी वो कुछ महसूस करके आगे भागने लगता है, जिसके पीछे पीछे टेंजो भी जाता है, जहां पर नाइट टेंजो को गायब होने के लिए कहता है। और फिर वो देखते हैं कि एक लड़की दो तीन गॉब्लिन से लड़ रही है, जिसे देखते ही टेंजो उसे बचाने के लिए जाना चाहता है, लेकिन उसका कुत्ता नाइट उसे रोक लेता है। तभी वो देखते हैं कि एक बड़ा गॉब्लिन मॉन्स्टर उस लड़की पर हमला कर देता है, जिससे वो लड़की बेहोश हो चुकी थी और वो मॉन्स्टर्स उसे मारने वाले थे। लेकिन उसी वक्त टेंजो नाइट के साथ मिलकर उन मॉन्स्टर्स पर हमला करके उन्हें मार गिराता है, जिससे वो फ्री ही हुए थे कि वहां पर और भी गॉब्लिन्स आ जाते हैं, जिन पर टेंजो डिवाइन वीव की मदद से हमला करता है और उन सबको एक बार में ही मार गिराता है, जिसे देखकर टेंजो भी थोड़ा हैरान होता है कि उसने उन्हें एक बार में ही मार गिराया। जिसके बाद टेंजो उस लड़की को अपने गोद में उठाकर अपने घर ले जाना चाह रहा था, जिसके लिए नाइट गुस्सा होते हुए टेंजो को मना कर रहा था। तभी उस लड़की को होश आ जाता है और वो पैनिक होकर टेंजो के हाथों से जंप लगा देती है। तो टेंजो उसकी हालत देखकर उसे अपनी दवाई ऑफर करता है, जिसके लिए पहले तो वो उसे मना करती है, लेकिन जब टेंजो उसे पीकर प्रूफ देने के लिए तैयार होता है तो वो उसके लिए मान जाती है, जिसके पीते ही उसके सारे घाव और दर्द गायब हो जाते हैं। और फिर वो टेंजो से पूछती है कि वो कौन है, तो टेंजो अपना नाम बताता है। लेकिन जब वो नाइट को इंट्रोड्यूस करने जा रहा था तब भी नाइट किसी बात से गुस्सा था। तभी वो लड़की अपना नाम लूना बताती है, जिसके बाद टेंजो लूना से पूछता है कि वो उस भयानक जंगल में क्या कर रही थी, जिस पर लूना बताती है कि वो वहाँ पर ट्रेनिंग के लिए आई थी, लेकिन उसी वक्त वहाँ पर गॉब्लिन के लाइट पैक ने उसे घेर लिया। और फिर लूना जब टेंजो से गॉब्लिन्स के बारे में पूछती है तो टेंजो बताता है कि उसने नाइट के साथ मिलकर उन सब गॉब्लिन्स को मार दिया, जिसके लिए लूना टेंजो को thank you कहती है और उससे पूछती है कि वो उस जंगल में क्या कर रहा था, जिस पर टेंजो कहता है कि वो भी वहाँ पर ट्रेनिंग करने के लिए आया था, जिस पर लूना को विश्वास नहीं होता कि कोई उस भयानक जंगल में ट्रेनिंग कर सकता है। तभी वो टेंजो से कहती है कि क्या उसने ही उसे उठाकर वहाँ से लाया, और जब टेंजो हाँ में जवाब देता है तो वो उससे माफी मांगने लगती है, क्योंकि वो गॉब्लिन से भागते हुए काफी गंदी हो चुकी थी। तो टेंजो कहता है कि वो भी उसी की तरह है, लेकिन लूना का कहना था कि वो इस हालत में वापस नहीं लौट सकती, इसलिए वो कोई नदी खोज रही है ताकि वो उसमें नहा सके। जिस पर टेंजो उससे पूछता है कि क्या वो वहाँ पर नहाना चाहेगी, और फिर अगले ही पल वो एक बाथ सौना क्रिएट कर देता है जिसमें लूना नहा रही होती है, जो लूना को बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है क्योंकि उसने ऐसा कुछ पहले कभी नहीं देखा था। तो टेंजो उसे बताता है कि ये उसे क्रिस्टल डियर को मारने पर मिला था, जिस पर लूना को विश्वास नहीं होता कि वो उतने बड़े मॉन्स्टर से लड़ चुका है। और अब उसे भी पता चल गया था कि टेंजो उस जंगल में ट्रेनिंग करने के काबिल है, जिस पर टेंजो उससे पूछता है कि वो भी तो उस जंगल में ट्रेन करती है। तो लूना धीरे से कहती है कि वो वहाँ पर एक कस्टमर के रिक्वेस्ट पर आई थी, लेकिन जब टेंजो उससे उसके बारे में पूछता है तो वो उसे कुछ नहीं बताती। जिसके बाद लूना टेंजो को उसके साथ ट्रेनिंग करने के लिए रिक्वेस्ट करती है, जिसके लिए टेंजो उसे मना नहीं कर पाता, क्योंकि अगर वो उसे मना कर देगा तो वो अकेले ही ट्रेनिंग करती रहेगी, जिस कारण से उसे उसकी चिंता होगी। इसलिए वो उससे कहता है कि वो उसके साथ थोड़ी देर के लिए ट्रेनिंग करेगा, लेकिन वो उसके साथ हमेशा नहीं रहेगा। जिसे सुनते ही लूना खुशी से अपने पर्दे से बाहर आने लगती है, क्योंकि उसकी मदद से वो और भी ज्यादा ताकतवर बन जाएगी। जिस पर टेंजो उसे कहता है कि उसे पर्दे के अंदर रहना चाहिए, तो लूना उससे माफी मांगती है। और फिर तीनों एक साथ ट्रेनिंग कर रहे थे, जहां तीनों एक साथ मिलकर बहुत सारे गॉब्लिन्स को मार रहे थे। वहीं ट्रेनिंग करते हुए दोनों एक दूसरे से कुछ न कुछ सीख रहे थे। तभी टेंजो एक गॉब्लिन को लूना की तरफ भेजता है, जिसे लूना अपने स्ट्रिंग्स की मदद से आसानी से काट देती है। तभी टेंजो उससे कह रहा था कि वो अभी लाइट गॉब्लिन्स को आसानी से मार सकती है, जिस पर लूना कहती है कि वो ऐसा उसकी और नाइट की मदद से कर पाई। तो टेंजो उसे कहता है कि जब उसने उसे पहले देखा था तब भी वो अपने स्ट्रिंग्स को बहुत अच्छे से यूज कर सकती थी। उसी समय लूना कह रही थी कि वो और भी स्ट्रांग बनना चाहती है, इसलिए वो ट्रेनिंग करती रहेगी। लेकिन टेंजो उसे कहता है कि वो आज के बाद उसके साथ कई दिनों तक ट्रेनिंग नहीं कर सकता, और जब लूना इसका कारण पूछती है तो टेंजो बताता है कि वो कुछ दिनों के लिए ऑफ़ कैंपस स्टडी पर जाने वाला है, जिससे लूना को कुछ समझ नहीं आता, लेकिन वो उससे कहती है कि वो जानती थी कि ऐसा ही कुछ होने वाला है। और फिर दोनों एक दूसरे का साथ देने के लिए दोनों एक दूसरे का शुक्रिया अदा कर रहे थे। उसी समय टेंजो लूना से कहता है कि अगर ये आज उनका आखिरी दिन है तो उन्हें शाम ढलने तक ट्रेनिंग करनी चाहिए। जिसके बाद ट्रेनिंग खत्म होने पर टेंजो और नाइट नहा रहे होते हैं, जहां टेंजो सोच रहा था कि लूना ने उसे पहले बाथ यूज़ करने क्यों दिया, जबकि हर बार वो उनसे पहले नहाना चाहती थी। तभी लूना वहां पर टॉवल में आती है और उनसे कहती है कि वो एक आखिरी बार उनके साथ नहाना चाहती थी, लेकिन टेंजो लूना को बाथ में घुसता देखकर वो वहां से भागने लगता है। तो लूना उसे पकड़ लेती है और उसे thank you कहते हुए बताती है कि वो उसकी वजह से काफी स्ट्रांग हो चुकी है, क्योंकि थोड़ी देर ही पहले वो एक चमकती हुई दुनिया को देख पा रही थी और जितना भी समय उसने उसके साथ बिताया वो उसके लिए एक खजाने के समान है, इसलिए thank you के तौर पर वो उसके पीठ को धोना चाह रही थी। लेकिन तभी लूना देखती है कि टेंजो उसे बहुत हैरानी से देख रहा है और जब वो उसके बारे में पूछती है तो टेंजो बताता है कि उसका तौलिया गिर चुका है, जिस पर लूना एम्बेरस होते हुए उसे उसकी तरफ़ ना देखने को कहती है। जिसके बाद टेंजो अपने स्कूल बस में अपने दोस्तों के साथ कैंपिंग के लिए जा रहा था, जहां कार्ड्स खेलते हुए टेंजो हर बार उनसे जीत जा रहा था और ऐसा करते हुए वो बहुत ज्यादा जमाई ले रहा था। तो काइडे टेंजो से पूछती है कि क्या वो रात भर सोया नहीं, लेकिन तभी टेंजो एक बार फिर से जीत जाता है, जिस पर काइडे उसकी तारीफ कर रही थी। तो टेंजो कहता है कि ये तो उसके लक पर डिपेंड करता है और फिर वो उस गेम को छोड़कर सोने के लिए चला जाता है और उनसे कहता है कि जब वो पहुंच जाएं तो वो उसे उठा दें। जिसके बाद टेंजो सोते हुए सोच रहा था कि कहीं ये सब उसके लक पॉइंट्स बढ़ने की वजह से तो नहीं हुआ। तभी वो ये भी सोचता है कि कहीं लूना का टॉवेल उसके लक की वजह से तो नहीं गिरा था। और फिर थोड़ी ही देर में वो सब अपने डेस्टिनेशन पर पहुंच जाते हैं, जहां पर वो सब टेंजो को उठाते हैं और फिर उनकी टीचर मिसेस स्वादा उन्हें एक हॉल में ले जाती है, जहां वो उन्हें कैंपिंग के बारे में बता रही थी और कह रही थी कि ये उनके इलाइट फ्यूचर के लिए है। तभी रियो उनसे पूछता है कि वो कैंपिंग पर खाएंगे क्या, जिस पर मिसेस स्वादा बताती है कि वो जंगलों में वाइल्ड मशरूम और फिशेस खाएंगे। उसी वक्त काइडे उनसे पूछती है कि वो कैसे पता लगाएंगे कि कौन सा मशरूम खाने लायक है या नहीं, जिस पर वो बताती है कि वो किसी भी चीज़ को खाने से पहले वो अपने टीचर को दिखाने आएंगे और वो बताएंगे कि उन्हें वो खाना है कि नहीं, और वो अगर पॉइजन हो भी गए तो उनकी डॉक्टर मिसेस योमिका उन्हें ठीक कर देगी। जिनके बारे में ये अफवाह फैली हुई है कि जब वो उनके इन्फर्मरी के पास से गुजरते हैं तो वहाँ चीखने चिल्लाने की आवाज़ें सुनाई देती है और ये कैंपिंग अलग अलग क्लास के बीच में एक कंपटीशन है।
जिसे सुनकर टेंजो पूछता है कि क्या एक कंपटीशन में उन्हें कोई प्राइज मिलेगा? तो मिसेस सवादा उसे बताती है कि जो भी क्लास इस कंपटीशन को जीतेगा, उनके क्लास टीचर को बोनस पॉइंट्स मिलेंगे, जिससे सब बच्चे थोड़ा निराश हो जाते हैं। और इस कैंपिंग में उन्हें जंगलों में ही सोना है, जिसके बाद सारे स्टूडेंट्स जंगल में होते हैं, जहां टेंजो अपने ग्रुप के साथ डिस्कस कर रहा था कि उन्हें मशरूम और फिशेस इकट्ठा करनी चाहिए। इसलिए वो अपने ग्रुप को दो भागों में बांट देता है, जिनमें टेंजो और काइडे मछली पकड़ने जाएंगे, वहीं रिन और अकीरा मशरूम तोड़ेंगे। लेकिन जब वो मछली पकड़ने जाते हैं तो वो देखते हैं कि वहां पर पहले से ही बहुत भीड़ लग चुका है। तभी रियो उन्हें जल्दी से बुलाकर कहता है कि अगर वो जल्दी से मछली पकड़ना शुरू नहीं करेंगे तो सारे अच्छे स्पॉट्स उनके हाथ से निकल जाएंगे। जिसके बाद टेंजो एक अच्छे स्पॉट पर जाता है जहां पर बहुत सारी मछलियां थी, लेकिन वहां पानी कम होने की वजह से वो अपने फिशिंग रॉड को यूज नहीं कर सकता था। इसलिए टेंजो खुद ही पानी में उतर जाता है और वो लूना की बातों को याद कर रहा था, जहां वो बता रही थी कि उन्हें मॉन्स्टर को मारने के लिए उनके बिहेवियर को पढ़ना बहुत जरूरी है, जिसे याद करके वो अपने हाथों से ही मछलियों को पकड़ने लगता है, जिसे देखकर वहां पर सारे स्टूडेंट्स काफी हैरान थे और कह रहे थे कि टेंजो एक सुपर ह्यूमन बीइंग है। तभी काइडे उसे टोकते हुए कहती है कि उसने बहुत सारी मछलियां पकड़ ली है और ये उन चारों के लिए काफी होगा। तो टेंजो कहता है कि वो मछली पकड़ते हुए उसे एंजॉय करने लगा था। तभी इसी बीच हम लूना को देखते हैं, जो अपने स्ट्रिंग्स की मदद से बहुत सारी मूर्तियों को काट देती है और कहती है कि उसके स्ट्रिंग्स पहले के मुताबिक बहुत ज़्यादा तेज हो चुके हैं। जिसके बाद वो टेंजो को याद करते हुए कहती है कि वो बचपन से ही एक असैसिन है जिसने बहुत सारे लोगों को मारा था, लेकिन टेंजो उसके लिए बहुत ज़्यादा ही अलग था और वो अगर उसे पहले मिला होता तो वो कुछ और होती। लेकिन फिर वो खुद को समझाते हुए कहती है कि वो एक प्रोफेशनल किलर है जो डार्क गिल्ड की एक मेंबर है और वो एक ऐसी औरत है जिसे हेड हंटर के नाम से जाना जाता है, इसलिए उसे टेंजो को गुड बाय कहना होगा। और यहीं पर ये एपिसोड खत्म हो जाता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए like, share, comment and subscribe to my channel. Thank you.